हाँ जी दोस्तों, मकर संक्रांति के मौके पर देशवासियों को Air Taxi के रूप में एक नई सौगात मिली है। देश की पहली Air Taxi Service Chandigarh से हरियाणा के हिसार के लिए शुरू की गई है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने इस Air Taxi Service का शुभारंभ किया है। Air Taxi शुरू होने से अब हिसार से चंडीगढ़ का सफर महज 50 मिनट में पूरा हो सकेगा। दोस्तों, खास बात यह है कि इस Air Taxi का किराया बिल्कुल सड़क पर दौड़ने वाली टैक्सी जितना ही होगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानते हैं इसके बारे में पूरी डिटेल से। उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज फटाफट इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं डिटेल में। दोस्तों, अगर आप हिसार से चंडीगढ़ के लिए एयरपोर्ट से फ्लाइट लेते हैं तो आपको दो हजार रुपए से लेकर ढाई हजार रुपए तक का किराया देना होगा। Air Taxi से आपको समय और पैसे दोनों की बचत होगी। Air Taxi से सफर के दौरान आपको चेक इन के लिए घंटे भर पहले रहने की जरूरत नहीं है। महज 10 मिनट पहले पहुंचकर आप Air Taxi विमान में सीट हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, आज देश में Air Taxi Service की शुरुआत हुई है और फिलहाल यह हिसार से चंडीगढ़ के लिए शुरू की गई है। आने वाले समय में इस सर्विस को देश के अलग-अलग 26 रूटों पर शुरू किया जाएगा। फिलहाल Air Taxi कंपनी को नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के तहत 11 रूटों पर चलाने की अनुमति दी है। दोस्तों, Air Taxi का दूसरा, दूसरा चरण 18 जनवरी को शुरू होगा। इस दिन हिसार से देहरादून के लिए एक Air Taxi उड़ान भरेगी। तीसरे चरण में चंडीगढ़ से देहरादून और हिसार से धर्मशाला के बीच Air Taxi Service शुरू की जाएगी। इसके बाद हरियाणा से शिमला, कुल्लू समेत कई रूटों के लिए Air Taxi Service शुरू की जाएगी। हिसार से धर्मशाला की दूरी महज डेढ़ घंटे में पूरी होगी और इसका किराया ढाई हजार रुपये होगा। देहरादून के सवा घंटे के सफर के लिए भी मुसाफिर को ढाई हजार रुपये किराया देना होगा। दोस्तों, वैसे तो Air Taxi आपके सफर को और आसान बनाने जा रही है, लेकिन इसमें बस एक खामी है और वह खामी यह है कि मौसम के मुताबिक उड़ान भरेगी। अगर मौसम साफ हुआ तो आप Air Taxi के सफर का लुत्फ उठा सकते हैं और अगर मौसम में जरा भी खराबी हुई तो यह टैक्सी उड़ान नहीं भरेगी। यानी Air Taxi की उड़ान का समय मौसम पर निर्भर करता है। दोस्तों, आपको बता दें कि Air Taxi Service को केंद्र सरकार की उड़ान स्कीम के तहत शुरू किया गया है। अब हिसार एयरपोर्ट भारत सरकार की रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के तहत शुमार हो गया है। तो दोस्तों, यह थी पूरी जानकारी। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching and supporting advance technical Gyan.